असलाम अलेकुम जी वेलकूम बैक टो इस चैनल आपना केमान आचेन आमें वालो अचे आशक कोरी सब भी वालो अचेन आमी सुमेन आप रादेक्स सुमेन रियक्शन्स तो यहां पर जा बंग्रादेश के जानिप से बंग्रादेश की जो एक्सपोर्ट से उसमें की बैक देखने को मिल रहा है यहां ना सिर्फ बंग्रादेश की राइदि मेड टीकारमेंट से हैं तेज़ी से उनकी एक्सपोर्ट इंक्रीज हो रही है बलके साथ यह बंग्रादेश के मेड इंग्रादेश फुट्वेर उनकी डिमांड है इतनी जादा इंपरीज हो गही है कि बंगलादेश की एक्सपोर्स में 64% का अजाफा हो चुका है यह काफी सर्प्राइजिंग किसम का अजाफा है अगर इसको हम इंडिया से कंपेर करें तो इंडिया की जानिब से ऐस सच इतना बड़ा जो अजाफा है वो नहीं हुआ है इसको अगर हम चाइना के साथ कंप क्रापा है सबसे ज्यादा बंगलादेश का हें ऊसे कि प canyon को पीछे चोड़ दिया है और बंगलादेश ने कि जितनी तेजी से आगे बढ़ा रहा है आम शूर बंग्रादेश सारी कंडी को पीछे छोड़ देगा यहां पर जी इंडियन मीडिया के जानब से इसके हवाले से बादशीत की जा रही है इसको रिपोर्ट किया जा रहा है कि इंडिया में जी एस सच पोट्वेयर की जो एक्स अगर अगर अभी तक आप लोगों को ने मेरा चानल सबस्क्राइब क्या हुआ तो मेरे चैनल को ज़ड़ी से सबस्क्राइब कर लें पर लेकिन को क्लिक करके और पे क्लिक पर दें ताकि जब वीडियो अफलोड करूं आप लोगों सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले वीड बंगलादेश के फुट वेर एक्सपोर्ट्स जी हाँ जूते यूएस को टूथाजन टॉट्टी टू में सिक्स्टी फूर परसंट का राइस हुआ ये कमार की चीज है इससे पहले टू सेवन्टी फूर मिलियन डॉलर के टूथाजन टॉटी वन में शूज बेजे गए थे अब फूर फिफ्टी वन मिलियन डॉलर के शूज गए है तो सिक्स्टी फूर परसंट का बड़ा इंक्रीज हुआ है उनका कहना है कि ये जो इंक्रीज है यहां पर ये हेफ्टी इंक्रीज है और ये बंगलादेश की जो एक्सपेंडिंग मार्केट है खास दोर से और उनक जो लाइकिंग है बंगलादेश के शूज के परती फूट वेर्स जो हैं वो वास्तमें काबल तारीफ है तो यूएस का जो टोटल जो इंपोर्ट है फूट वेर का यूएस का वो करीबर थर्टी थ्री बिलिएन डॉलर का है 25 बिलिएन डॉलर में 2021 का था जो 33 बिलिएन होता है इनका और यह हेफ्टी इंक्रीज है एक साल के अंदर अंदर और बंगलादेश की मार्केट उसमें 63% का इंक्रीज हो गया है फुट्वेर बाइदा यूएस फ्रम चाइना वो पहले 9.88 एट बिलियन डॉलर था अब बढ़कर वो 12.15 बिलियन डॉलर हो गया फुट्वेर इंपोर्ट्स बाइदा यूएस फ्रम वियतनाम 41% इंक्रीज हो के 10.4 झाल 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 इंडिया ने एक्सपोर्ट किया यूएस को ठीक है तो इसमें बेसिकली 16% इंडिया की जानिप से इसमें अजाफा हुआ है और लाइक अगर वेतनाम को देखे तो वेतनाम का भी अजाफा हुआ है लेकिन ऐस सच बंगलादेश की जानिप से इसमें जितना अजाफा हुआ है वो बहुत ज़ादा सरप्राइसिंग है यहाँ पे बंगलादेश की जो मेड in बंगलादेश जूते जो है वो अमेरिकन्स को बहुत ज़ादा पुसंद आ रहे हैं बंगलादेश की अगर चीज़ों की क्वालिटी देखें तो नो डाउट बहुत अच्छी है quality wise और price के according भी सबसे best चीज़ें जो हैं बंगलादेश की जानिब से export की जा रही है जो यही वज़ा है कि बंगलादेश के जो जूते हैं उनको इतना ज़्यदा पसंद किया जा रहा है और जो एक्सपोर्ट है वो इतनी तेजी के साथ जो है इंक्रीज हुई है 64% अजाफा जो है यह देखने को मिल रहा है वहल बहुत बड़ा अजाफा है यह यह यहां पर चीज़ है कि यहां बंगलादेश में जो प्रोडक्शन है उसको काफी इंक्रीज कर दिया गया है जो ल यह वज़ा है कि बंगलादेश की एक्सपोर्ट में इतनी तेजी के साथ इंक्रीज हुई है आप लोग क्या कहेंगे इसके हवाले से बंगलादेश ने इतफ़ा फिर प्रूफ कर दिया है कि वह किसी को भी पीछे चोड़ सकता है चाहे वह चाइना हो इंडिया हो मलेशिया हो यह कोई भी हो विएतनाम हो सब को बंगलादेश ने अपनी परसंटेज की पीछ चोड़ते आप लोग को बता सकते कॉमें सेक्शन में वीडियो को जी आप लोगने लाजबी लाइक करना है लाइक का बटन सामने उससे जड़ी सब्सक्राइब करना है अपर फ्रेंस और नोटिफिकेशन मिले अगर आपको मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो आप मैं वासेप कर गूप है वहां पर मुझे जॉइन कर सकते हैं अब स्यू गाइस टेरें ठीक करें लाफिश बाद